हेलो, आज हम बात करने जा रहे हैं C U C E T twenty twenty one और Jamia Millia Islamia entrance test twenty twenty one के बारे में बात करने वाले हैं। इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि इस ईयर जो एंट्रेंस टेस्ट होगा जामिया मिल्लिया इस्लामिया में, क्या जामिया मिल्लिया इस्लामिया खुद का अपना एंट्रेंस टेस्ट कंडक्ट करवाएगा या फिर सी you C E T के थ्रू एडमिशन्स होगा। ये बात हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले मैं आप लोग कह दूँ, ये कोई ऑफिशियल कंफर्मेशन नहीं है, हम इसमें बस कंपैरिजन की बात कर रहे हैं। जैसे कि आप लोगों को पता ही है कि जो अपडेट्स आया है उसमें इकतालीस सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ की बात कही गई है। ठीक है, देखिए अभी आर्टिकल्स ही आ रहे हैं। आप लोगों ने कहा था इस पर अलग से वीडियो बना दी जाए, क्या जामिया मिल्लिया इस्लामिया का अलग से एंट्रेंस टेस्ट होने के चांसेस हैं, और चांसेस हैं तो कितने चांसेस हैं, उस इकतालीस सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में क्या जामिया मिल्लिया इस्लामिया के होने के चांसेस हैं या नहीं है, और हैं तो कितने परसेंट चांसेस हैं, ये हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, ये मैंने आपको एक चीज़ क्लियर कर दी। अब आइए हम एक एक करके बात करते हैं। सबसे पहली चीज़ देखिए, कौन कौन सी यूनिवर्सिटीज़ एक्सक्लूड हो सकती है। जैसे अगर हम बात करें जामिया मिल्लिया इस्लामिया के बारे में, तो जैसे कि आप लोग को पता ही है कि जामिया मिल्लिया इस्लामिया जो एक माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन है, ये आप लोग जानते ही हैं। तो ऐसी यूनिवर्सिटीज़ एक्सक्लूड होने के चांसेस हो सकते हैं, ये पॉइंट नंबर वन अगर हम बात करें। ठीक है, देखिए हर सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में जो है ये चांसेस हो सकते हैं जो माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन है, और ज़्यादा माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन यूनिवर्सिटीज़ नहीं होंगे, ये आप लोग भी जानते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं कोर्सेज़ के बारे में। नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं कोर्सेज़ के बारे में। एक और चीज़ मैं आप लोगों को पहले क्लियर कर दूं, इस ईयर बस सिर्फ ऐसा होने के चांसेस हैं, अगले ईयर से सारी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ का एक ही टेस्ट होगा। मतलब अगले ईयर से तो कुछ नहीं सोचना, अगले ईयर के लिए ऐसा नहीं है कि जामिया मिल्लिया इस्लामिया का होगा अपना सेपरेट एंट्रेंस टेस्ट होगा, नहीं, नेक्स्ट ईयर से तो ऐसा कुछ नहीं होना। लेकिन सिर्फ ये जो फैसिलिटी होगी वो सिर्फ इस ईयर के लिए चांसेस ज़्यादातर होंगे। तो जो भी चेंजेस या फिर यूनिवर्सिटीज़ अपना एंट्रेंस टेस्ट कंडक्ट करवाएगी तो वो सिर्फ और सिर्फ इस ईयर के लिए ही होगा, और उसके पीछे बहुत रीजंस हो रहे होंगे, सिचुएशंस हो रही होंगी, क्योंकि देखिए एंट्रेंस टेस्ट प्रिपेयर करना, बनाना, क्वेश्चन पेपर, बहुत सारी चीज़ें काम होती हैं। देखिए अब हो सकता है कुछ कोर्सेज, अभी हम कोर्सेज के बारे में बात करते हैं, अब हो सकता है कुछ कोर्सेज उस सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में हो और अदर सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में ना हो। बहुत सारे ऐसे कोर्सेज होते हैं, जैसे अगर मैं बात कर लूँ कि हम जामिया मिल्लिया इस्लामिया की बात कर लें, बी ए ऑनर्स उर्दू के बात बात कर लें, या फिर हम लैंग्वेज कोर्सेज़ के बारे में बात कर लें, तो ये आप देखेंगे हर यूनिवर्सिटीज़ में जो ये कोर्सेज़ नहीं होते हैं। बहुत सारे ऐसे कोर्सेज़ होते हैं जो हर सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में नहीं होते, क्योंकि आप देखेंगे हर सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में अलग अलग टाइप के कोर्सेज़ होते हैं। लेकिन कुछ कोर्सेज़ ऐसे होते हैं जो सब में लगभग सेम होते हैं, लेकिन कई यूनिवर्सिटीज़ ऐसी होती हैं जिसमें एकदम बिल्कुल अलग एंट्रेंस टेस्ट होते हैं और अलग ही तरीके के कोर्सेज़ होते हैं। तो वो या सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ एक्सक्लूड होने के चांसेस ज़्यादा हैं जिसमें ऐसे कोर्सेज हैं जो अदर यूनिवर्सिटीज़ में नहीं हैं। अगर सारी यूनिवर्सिटीज़ में वो कोर्सेज हैं तो उसकी सिचुएशन में तो कराना बहुत ईजिली। अब ऐसा नहीं होगा कि आधे entrance test C U C E T के थ्रू कराए जाएँ, आधे एंट्रेंस टेस्ट जामिया मिल्लिया इस्लामिया खुद कराएं। देखिए ये भी प्रॉब्लम है अगर मैं बात करूँ।
पॉइंट नंबर थर्ड, देखिए हम इसमें सारा एक्सपेक्टेशन की बात कर रहे हैं, हम यहाँ पे एक्चुअल बात नहीं कर रहे, आप लोगों के डाउट्स हैं इसलिए मैं आप लोगों के डाउट्स क्लियर कर रहा हूँ। अब देखिए, अब मान लीजिए हम बात करें बी ए की, एक एग्जांपल लेते हैं, तो B A, B A political science, B B A, ये आप देखेंगे ज़्यादातर यूनिवर्सिटीज़ कराती हैं। पर इसका ये मतलब नहीं है कि जो है B A, B A political science का सी you C E T ले लिया जाए और बाकी बचे हुए हैं वो जामिया मिल्लिया इस्लामिया खुद अपने एंट्रेंस टेस्ट करवा लें, नहीं, ऐसा नहीं, ये भी आपको ध्यान रखना है, क्योंकि ये सिचुएशन भी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ेगी। क्योंकि अब ये तो नहीं होगा कि आधे entrance test C U C E T के थ्रू की जाए, आधे जामिया मिल्लिया इस्लामिया खुद कराए, नहीं, क्योंकि यहाँ पर पहली बात यूजी कोर्स की बात हो रही है। देखिए पीजी कोर्स का तो यूनिवर्सिटीज़ को ही कराना है इस ईयर, अभी उसमें भी कोई डाउट नहीं है। नेक्स्ट ईयर क्या होगा वो नहीं पता, लेकिन इस ईयर पीजी कोर्स के लिए भी सेम वैसे ही पैटर्न है जो जैसे होता था। पीजी कोर्स के लिए कोई डाउट नहीं है, सिर्फ प्रॉब्लम कहाँ है यूजी कोर्सेज में, जो बच्चे ट्वेल्थ पास होकर आते हैं उनके लिए प्रॉब्लम्स है, उनको कैसे प्रिपरेशन करनी है, उनको entrance test C U C E T के थ्रू करनी है या फिर जामिया मिल्लिया इस्लामिया के थ्रू करनी है, ठीक है। पॉइंट नंबर थर्ड ये आपका क्लियर होना चाहिए, ठीक है, कि कहाँ क्या प्रॉब्लम हो सकती है। अगर हम और बात करें पॉइंट नंबर फोर के बारे में, और कहाँ प्रॉब्लम आ सकती है, देखिए और कहाँ प्रॉब्लम आ सकती है, मेन तो मैंने आपको कोर्सेज़ के बारे में बता दिया, कोर्सेज़ का सबसे ज़्यादा होता है, क्योंकि अगर कोर्सेज़ मैच नहीं हो रहे होंगे तब सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। अब देखिए जब आप एंट्रेंस टेस्ट की आप जामिया मिल्लिया इस्लामिया की करें या फिर आप सी you C E T की तरह, अब यहाँ आप लोगों को कन्फ्यूज़न हो रही है कि आप सी you C E T की प्रिपरेशन करें या फिर जामिया मिल्लिया इस्लामिया की एंट्रेंस टेस्ट की प्रिपरेशन करें। तो मैं आपको इसमें यही सलाह दूंगा कि आप अगर किसी यूनिवर्सिटीज़ की प्रिपरेशन कर रहे हैं, मैं यहाँ अभी जामिया मिल्लिया इस्लामिया की बात कर रहा हूँ, ए एम यू के लिए अलग से वीडियो में बात करेंगे, ठीक है। तो जामिया मिल्लिया इस्लामिया की अगर आप एंट्रेंस टेस्ट की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप जैसे एंट्रेंस टेस्ट की प्रिपरेशन कर रहे हैं करते रहिए, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए कि आप ये नहीं कि एंट्रेंस टेस्ट की प्रिपरेशन छोड़ दें। मैं बार बार यही चीज़ कहूँगा, जैसे कि बच्चे कमेंट में भी बोलते हैं और इंस्टाग्राम पे भी मुझे टेक्स्ट करके ये बात बोलते हैं, क्या अब हम सी you C E T के अकॉर्डिंग प्रिपेयर करना शुरू कर दें। देखिए सी you C E T का अगर हम सिलेबस के बारे में बात करें तो आप पार्ट ए देखेंगे वही सिलेबस है जैसा कि मैंने आप लोगों को कहा था जब स्टार्टिंग में आया था, उसमें जो है जनरल अवेयरनेस, आई सी टी ये सब नहीं था, लेकिन अब आप देखेंगे ये सारी चीज़ें भी उसमें दी हुई हैं, क्योंकि जैसे सिलेबस आएगा डिटेल सही तरीके से, जिसको हम कह सकते हैं एक अच्छे से डिटेल में एक्सप्लेनेशन, तब आपने उसको पता चल जाएगा कि वही सिलेबस है जिसकी आप प्रिपरेशन कर रहे हैं। बिल्कुल हार्ड लेवल क्वेश्चंस नहीं आते यूजी कोर्सेज में। यूजी कोर्सेज में जैसा क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड पार्ट आता है वैसा ही आएगा, सिंपल मैथमेटिक्स रहेगी, सिंपल रीजनिंग रहेगी, ऐसा नहीं है बहुत हाई लेवल क्वेश्चन आएंगे। तो ये भी बात आप लोगों को मैं क्लियर कर दूं। तो इसलिए मैं आप लोगों को बोल रहा हूँ कि आप अगर जामिया मिल्लिया इस्लामिया के एंट्रेंस की प्रिपरेशन करें, आप अपनी प्रिपरेशन करते रहें, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बाकी जो अपडेट्स होगा वो अपडेट आपको लोगों को मैं इन्फॉर्म करता रहूँगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें, देखिए अब चांसेस किस किस यूनिवर्सिटीज़ के हो सकते हैं। अगर हम कहें डी यू के, दिल्ली यूनिवर्सिटीज़ के बारे में बात करें तो वो तो कहने के लिए तैयार है कि हम तो सी you C E T के अकॉर्डिंग ही एंट्रेंस टेस्ट लिया जाएगा। देखिए अब वो अडॉप्ट, अभी कौन अडॉप्ट करेगा, कौन सेंट्रल यूनिवर्सिटी से कौन कौन आएंगी, वो तो जब लिस्ट आएगा तभी बता सकते हैं, ठीक है। पर जामिया मिल्लिया इस्लामिया ने ऐसा कोई स्टेटमेंट अभी तक के तो ऑफिशियली नहीं आपको देखने को मिलेगा, ना ऑफिशियली और ना ही हमें जो है कुछ इन्फॉर्मेशन उसके रिगार्डिंग मिली है ऐसा कि मतलब जो है सी you C E T के अकॉर्डिंग कुछ ऐसे एंट्रेंस टेस्ट की बात चल रही हो। ये तो आप लोगों को पता होगा, और क्योंकि इसके रिगार्डिंग कुछ भी अपडेट आता है मैं आप लोगों को इन्फॉर्म करता ही हूँ। तो इसके रिगार्डिंग भी आपको थोड़ा सा रिलैक्स होने की ज़रूरत है। मैं ये नहीं कह रहा कि आप बिल्कुल रिलैक्स हो जाएँ, पर हम यहाँ बात कर रहे हैं कंपैरिजन की। तो कंपैरिजन के लिए, और इसलिए मैंने आप लोगों को बोल दिया, अब आप जैसे एंट्रेंस टेस्ट की प्रिपरेशन कर रहे हैं आप वैसे ही प्रिपरेशन करते रहें, परेशान ना हों। आप जिस कोर्स की कर रहे हैं, देखिए आपको पेपर तो वैसे भी पढ़ना है, अगर आप बी ए पॉलिटिकल कर रहे हो, बी ए हिस्ट्री कर रहे हो, B B A, B B S, B B B S C, आप किसी भी कोर्स की कर रहे हो, ऐसा तो है नहीं कि आपको एक अलग लेवल के क्वेश्चंस पढ़ने हैं, बिल्कुल नहीं। आपको अपने सब्जेक्ट आप पढ़ ही रहे हो। और बात रही general awareness, general knowledge, quantitative aptitude, reasoning part, ये तो आप लोगों को वैसे भी करना है और ये लोग आप लोग वैसे कवर कर ही रहे होंगे। और बाकी जो भी अपडेट्स आएगा मैंने आप लोगों को बता दिया, आपको उसके अकॉर्डिंग वीडियोस प्रोवाइड करवाई जाएगी ताकि आप लोगों को कोई प्रॉब्लम ना आए, ठीक है। तो ये था हमारा जो है थोड़ा सा कंपैरिजन जो है सी you C T और जामिया मिल्लिया इस्लामिया का एंट्रेंस टेस्ट का। तो किसके होने के चांसेस हैं ज़्यादा, किसके होने के चांसेस कम है, आप लोगों को अब थोड़ा आइडिया लग गया होगा। इसीलिए हमने ये एक्सपेक्टेड कंपैरिजन कर लिया कि क्या जामिया मिल्लिया इस्लामिया सी you C T के अकॉर्डिंग होने के चांसेस हैं या फिर सी you C T होएगा, ठीक है ना। तो ये इससे हमें थोड़ा आइडिया लग जाता है कि किस सिचुएशन में हम कह सकते हैं कि जामिया मिल्लिया इस्लामिया अपना खुद का एंट्रेंस टेस्ट ले इस ईयर। मैं फिर क्लियर कर रहा हूँ इस ईयर, नेक्स्ट ईयर से तो मैं आप लोगों को बता दूँ क्लियरली ट्वेंटी ट्वेंटी टू में सब बच्चों को सी you C E T ही देना पड़ेगा। अब उसके बाद आप लोगों को पता ही है अलग अलग क्राइटेरिया है एडमिशन्स लेने के लिए। अभी सब धीरे धीरे इसका जब परफॉर्मा पूरा आ जाएगा तब आप लोगों को अच्छे से क्लैरिटी हो जाएगी और मैं आप लोगों को अच्छे से क्लियर कर दूंगा ताकि आप लोगों को कोई प्रॉब्लम ना आए। अगर आपको जामिया मिल्लिया इस्लामिया में एडमिशन लेना है, कैसे लेना है उसके लिए भी वीडियो बनेगी, ए एम यू के लिए भी, आपको जिसमें एडमिशन्स लेना है तो जो फाइनल ड्राफ्ट अपडेट आएगा उसमें मैं आप लोगों को इन्फॉर्म करूंगा ताकि आप लोगों को पता चले। क्योंकि देखिए जैसे फिफ्टी परसेंट का क्राइटेरिया आया कि फिफ्टी परसेंट मार्क्स आपके सी you C T में होने चाहिए, पर कंडीशंस देखिए उसमें ऐड ऑन होती रहेंगी। क्या कंडीशन है, क्या परसेंटाइल स्कोर है या फिर क्या परसेंटाइल रैंक है, कैसे होगा एंट्रेंस टेस्ट, कैसे नहीं होगा, तो बहुत सारी कन्फ्यूज़न है। तो सारी कन्फ्यूज़न आपकी धीरे धीरे क्लियर कर दी जाएगी। एक नेगेटिव मार्किंग पे भी कन्फ्यूज़न है, ये तो जब फाइनल आएगा तभी कहा जा सकता है कि एन टी ए जो टेस्ट लेगा नेगेटिव मार्किंग होगी या नहीं होगी, क्योंकि एन टी ए के जो टेस्ट कंडक्ट करवाती है एजेंसी, तो कई कोर्सेज़ के बारे में अगर हम बात करें, जैसे हम you ji C net के बारे में बात कर लें तो उसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं होती।
अदर की बात कर ले तो कईयों में होता है नेगेटिव मार्किंग नहीं होती, कईयों में होता है नेगेटिव मार्किंग होती है। तो जब फाइनल आएगा तभी हम इसका भी कह पाएंगे कि नेगेटिव मार्किंग है या नहीं है। अब किन किन कोर्सेज में नेगेटिव मार्किंग है जो N T A entrance test conduct करवाता है, उसके रिगार्डिंग भी मैं आप लोगों को वीडियो बना के इन्फॉर्म कर दूंगा। जैसे कि मैंने आप लोगों को एक एग्जांपल दे दिया यूजीसी नेट का, तो यूजीसी नेट एनटीए कंडक्ट करवाता है तो उसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं है। तो ऐसे ही जो है ना एंट्रेंस टेस्ट के बारे में भी हम बात कर रहे हैं, तो इसलिए आप लोगों को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। नेगेटिव मार्किंग होगी या नहीं होगी उसमें, वो जब फाइनल ड्राफ्ट आएगा तभी उसमें भी हम पता कर पाएंगे, तभी आप लोगों को उसको पढ़ के सारी चीज़ें बताई जाएंगी कि इसमें नेगेटिव मार्किंग है है तो कितनी है या फिर नहीं है। ठीक है, तो अब जैसे भी अपडेट आएगा मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट वीडियो में, जो भी आएगा। बाकी जल्द से जल्द जो है आपको लोगों को इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। और अभी आप अपने जामिया मिल्लिया इस्लामिया के ही अगर एंट्रेंस टेस्ट की प्रिपरेशन कर रहे हैं आप करते रहें, या अदर यूनिवर्सिटीज़ की भी कर रहे हैं तो आप अपने एंट्रेंस टेस्ट की प्रिपरेशन करते रहें। ठीक है, thank you.